आज हम बनाएंगे tamatar ki khatti mithi chutney. बहुत ही सिंपल है, चलो शुरू करते हैं। मैंने इसके लिए दो हरी मिर्च ले ली हैं। इसको मैं बीच से ऐसे स्लिट कर लूँगी और बारीक बारीक काट लूँगी। मिर्ची आप अपने हिसाब से ले सकते हैं और इसको ऐसे ही काट के ज़रूर डालिएगा। और जो सामने का जो पॉइंट रहता है ना, वो मैं निकाल के फेंक दूँगी, वो यूज़ नहीं करूँगी। ये बचा हुआ हिस्सा आप हटा सकते हैं। मैंने तीन टमाटर ले लिए हैं, उसका भी जो सामने का ये हिस्सा होता है ये भी आप इसको निकाल के अलग कर दीजिए। सारे टमाटरों को ऐसे ही आप निकाल दीजिए और बीच से काट के मोटे मोटे टुकड़ों में आप काट लीजिए अपने हिसाब से। मैं इसको इतना मोटा रख रही हूँ, ये देखिए। ऐसे ही मैं अपने सारे टमाटरों को काट लूँगी और मिर्ची भी काट के तैयार हो चुकी है। गैस ऑन कर लीजिए, उसमें कोई बर्तन रख दीजिए। तेल ले लिया है मैंने थोड़ा सा, उसमें डाल दिया है मैंने ज़ीरा, हाफ अ टी स्पून करीब। हल्का सा चटक जाए तो उसमें मैंने कलौंजी डाल दी है। ये कलौंजी डाल दीजिए अब थोड़ा सा। अब मैं इसमें अपनी हरी हुई जो कटी मिर्ची है वो डाल दूँगी। जैसे ही हरी मिर्ची पक जाए थोड़ी सी, हम इसमें टमाटर डाल देंगे और स्वाद के अनुसार आप इसमें नमक डाल दीजिए। इसी टाइम पे डालिएगा ताकि हमारे टमाटर जल्दी से गल जाएं। इसमें मैंने काला नमक भी डाला है, हल्दी डाल दी है, ये मैंने मिर्ची डाल दी है थोड़ी सी। इसको आप मिला लीजिए। इसमें मैंने दोनों टाइप के नमक डाले हैं, बहुत ही टेस्टी स्वाद आता है। आप ऐसे ही डालिएगा इसको। मसाला अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब ये देखिए पानी छोड़ दिया है इसमें टमाटरों ने। अब हम इसमें डालेंगे अपने ये क्रिस्टल शक्कर लिए मैंने, इसको धागे वाली शक्कर भी बोलते हैं और मिश्री भी बोलते हैं। तो ये डालिए, आप शक्कर भी डाल सकते हैं। और जैसे हम इसको डालेंगे ना तो थोड़ी देर में ये गलने लगेगा और ज़्यादा अपना पानी ऊज़ आउट कर देगा, निकाल देगा। तो इसको हम अच्छे से पका लेंगे हमारे टमाटर गलने तक के लिए। ये देखिए अभी तो शुरुआत है, जैसे ही पकता जाएगा टमाटर गलते जाएंगे हमारे। बहुत ही टेस्टी सब्जी बन के निकलती है ये। अब सब्जी बोलिए चटनी बोलिए जो बोलना है बोल सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगती है। रोटी और पराठे के साथ तो मज़ा ही आ जाता है खाने में। ये देखिए टमाटर गल चुके हैं हमारे, बिल्कुल अच्छे से मैश हो रहे हैं। ऐसे ही आप हिलाते रहिएगा। ये देखिए अब मैं इसमें धनिया डाल दूंगी गार्निश के लिए और आप इसको एंजॉय करिए। बहुत ही टेस्टी बन के आई है। हमारी रेसिपी आपको अच्छी लगे तो do like share subscribe guys, और मिलते हैं अपने प्यारे से नेक्स्ट वीडियो में। टिल then आप इस रेसिपी को एंजॉय करिए और मुझे ज़रूर बताइएगा। बाय।